हेलो दोस्तों, मैं हूं pradeep Chauhan, आपका स्वागत करता हूं Mantrayu में। हमारी क्लासें चल रही थी ssc gd Constable की, उसमें हमारा टॉपिक चल रहा था परसेंटेज। परसेंटेज में सेकंड पार्ट ख़त्म हो चुका था, उसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे क्वेश्चन आते हैं और कैसे किया जाता है। अब उसी का पार्ट आता है थर्ड। थर्ड में हम क्वेश्चन देखेंगे थोड़ा सा कि क्वेश्चन कैसे किया जाता है। सेकंड पार्ट में मैंने बताया था कि थर्ड पार्ट में हम लोग क्या पढ़ेंगे, तो उसी को लेकर आगे चलते हैं। तो थोड़ा सा पहले बेसिक जानकारी ले लेते हैं कि परसेंटेज क्या था। परसेंटेज जैसे कि 20% है, उसको हमने क्या कहा था, एक बटे पाँच कहा था। कैसे कहा था कि 20 को बटे सौ से डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, एक बटे पाँच। यदि एक बटे पाँच है उसको परसेंटेज में निकालना है तो एक बटे पाँच इसमें किसका मल्टीप्लाई कर देंगे, हंड्रेड का, तो कितना आ जाएगा, 20%। तो ये तो था परसेंटेज की बात। अब यही सब लेके हम आगे चलते हैं क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन देखते हैं कि कैसे क्या किया गया है। अब ये जो क्वेश्चंस आते हैं ये हमारे पास और फेल पे क्वेश्चन आएंगे कि कौन कितना नंबर लाया, ये इतने से फेल हो जाता है, उतने से पास हो जाता है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि 130 प्रश्नों वाला एक परीक्षा में राम ने पहले 65% में से 40 का सही उत्तर दिया। कितने का सही उत्तर दिया, 40 का। 130 नंबर का पेपर हुआ, उसमें 65 क्वेश्चन में से उसने 40% का सही आंसर दे दिया। उसके बाद क्या, संपूर्ण जो परीक्षा थी उसमें जो ग्रेड मिला वो 60% का ग्रेड मिला। जो संपूर्ण परीक्षा यानी 130 नंबर का था उसमें क्या है, वो 60% का ग्रेड मिलता है। और शेष 65 प्रश्नों में से कितने प्रतिशत उत्तर सही देना होगा, यानी कि कहने का मतलब क्या है, 130 क्वेश्चन था उसमें से दो भाग में ये पेपर किया, पहले में तो इसने 40% ले आया, ठीक है। अब इसको 60% लाना है टोटल, तो दूसरे में कितना परसेंट उसको लाना पड़ेगा वो चीज़ इसमें पूछ रहा है। तो चलिए हम क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, पहला नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, 130 नंबर का पेपर है टोटल, उसमें क्या है, ये 65 नंबर का ये एक क्वेश्चन हुआ और 65 नंबर का ये हुआ, इससे ये कैंसिल कर दे तो क्या हो गया, वन रेशियो वन, यानी कि पहला जो पेपर 1 का होगा दूसरा पेपर 1 का होगा। पहले में तो इसने क्या किया, पहले में तो 40% ले आया तो कितना हो गया, 40 हो गया। सेम टू सेम पीछे ही क्वेश्चन वाले जैसे हैं। दूसरा में हमें मालूम नहीं है तो 1 इंटू कितना है, एक्स परसेंट, यानी कि ये हमें मालूम नहीं है। टोटल हमारा ग्रेड कितना है, 60 का, यानी कि एक इसका और एक इसका कितना हुआ, ये 1 अनुपात 1 कितना हुआ, ये 2 हुआ, यानी 2 इंटू कितना हो गया, 60%, यानी क्या हो गया, 120%। बस निकाल लीजिए।
जब टू इंटू सिक्सटी यानी कि आप सोचो इन दोनों, मैंने क्या बताया था, बचत और आय और खर्च वाला बताया था, बचत हमारी क्या निकल रही थी, बीच की निकल रहा था ना, तो सेम टू सेम इसमें निकाल दीजिए। तो 120 माइनस फोर्टी कितना हो गया हमारा, 120 माइनस फोर्टी कितना हो गया 80, यानी कि एक्स परसेंट कितना हमारा हो गया 80 परसेंट। और ये हमारा पहले क्वेश्चन का आंसर आ गया। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, नंबर दूसरा क्वेश्चन, सेम नंबर दूसरा भी ऐसा ही है, देखते हैं। नंबर सेकंड क्वेश्चन, ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि 100 प्रश्नों वाली एक परीक्षा में अमन ने पहले 50 में से 60 उत्तर सही दिए और संपूर्ण परीक्षा में ग्रेड उसको 75 हो, इसके लिए उसे 50 में से कितने परसेंट का सही उत्तर देना होगा। यानी उसका ग्रेड जो है 75% लाने के लिए उसको कितना दूसरे जो पेपर है उसमें सही उत्तर देना होगा। तो यानी कि 100 नंबर का पेपर है उसमें ये क्या किया कि 50 का तो इसने आंसर दे दिया और 50 इधर दे दिया, यानी कि इससे ये कैंसिल हो गया, वन रेशियो वन आ गया। यानी कि टोटल जो पेपर्स है हमारे, टोटल क्या है, वन प्लस वन कितना है हमारा दो, यानी कि ये दोनों देखा जाए तो वन प्लस वन कितना हमारा दो है, कितना है ये हमारा दो है। तो अब देखिए तो वन इंटू पहले में तो इसने कितना ले आया था हमारा, पहले में हमारा सिक्सटी परसेंट ले आया, कितना ले आया सिक्सटी परसेंट, यानी कि सिक्सटी तो हमारा परसेंट आ गया। दूसरा में मालूम नहीं है, दूसरे का निकालना है, यानी कि ये निकालना है हमें। और तीसरे में जो आया है वो कितना आ गया हमारा, दो इंटू कितने परसेंट है, पचहत्तर परसेंट है, कितना है पचहत्तर परसेंट, यानी पचहत्तर परसेंट का कितना डबल हो जाएगा डेढ़ सौ, कितना हो जाएगा डेढ़ सौ परसेंट। बस माइनस कर दीजिए इसमें, तो एक्स परसेंट कितना हमारा आ जाएगा, एक्स परसेंट आएगा डेढ़ सौ माइनस सिक्सटी कितना हो जाएगा नाइनटीन, यानी कि नब्बे परसेंट हो जाएगा। और ये इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। सिंपल सी चीज़ आप देख लो कि एक्स परसेंट कितना आ जाएगा हमारा, एक्स परसेंट जो हो जाएगा हमारा वो कितना आ जाएगा हमारा, कितना आ जाएगा नब्बे, कितना आ जाएगा नब्बे, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। कैसे, ये आप देख सकते हो ऐसे, यानी कि बचत और खर्च और आय वाला सेम वही क्वेश्चन। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि एक व्यक्ति अपनी आय का, तीसरा क्वेश्चन जो है, एक व्यक्ति अपनी आय का पचहत्तर परसेंट खर्च कर देता है, यदि उसकी आय और खर्च बीस और दस में वृद्धि कर दी जाए तो बचत में कितने परसेंट का अंतर आ जाए। सेम वैसे क्वेश्चन, पचहत्तर परसेंट, पचहत्तर परसेंट हमारा कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा पचहत्तर भागे सौ, डिवाइड कर दीजिए पंद्रह भागे कितना हो जाएगा, पाँच से जाएगा तो ये हमारा बीस बार, इससे ये कैंसिल हो जाए पाँच बटे कितना हो जाएगा चार, नहीं सॉरी तीन बटे क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, यानी कि तीन बटे चार आ जाएगा। नीचे जो होगी वो हमारी क्या होगी, आय होगी, ऊपर जो हमारे क्या होगा, ये खर्च होगा, क्या होगा, खर्च होगा, और बीच वाले में जो बचत होगी वो हमारे क्या होगा, बचत होगा। ये मैंने आपको नेक्स्ट पिछले क्लास में बताया था। तो सबसे पहले क्या कह रहा है वो, वो ये कह रहा है कि कितने का खर्च कर रहा है ये अपना, ये हमारा खर्च कर रहा है आय और खर्च बीस और दस परसेंट, यानी चार इंटू बीस परसेंट बराबर कितना हो गया, चार दूना आठ, अस्सी परसेंट। खर्च हमारा कितना है, तीन इंटू दस परसेंट यानी तीस परसेंट। तो बचत हमारा कितना आ जाएगा, एक्स परसेंट, कितना आ जाएगा, एक्स परसेंट इंटू कितना हमारा इसमें वन, देखिए तो वन ही तो है ये, वन कितना है ये हमारा, वन है, कितना है वन, यानी कि कितना हो जाएगा ये हमारा अस्सी माइनस तीस बराबर कितना हो जाएगा पचास, यानी कि ये पचास परसेंट इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, यानी कि पचास परसेंट इसको क्या मिलेगा, बचत मिलेगी। अब आता है next fourth question. Fourth question क्या कह रहा है, फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है कि एक विद्यार्थी किसी संख्या में पाँच बटे तीन के गुणे करने के स्थान पर तीन बटे पाँच का गुणा कर दिया, परिकलन में स्कूटी प्रतिशत ज्ञात कीजिए। कहने का मतलब क्या है कि तीन बटे पाँच का गुणा करना था, वो पाँच बटे तीन गुणा कर दिया, तो उसमें कितने का परसेंटेज का वो एरर आ जाएगा। यानी कि चौथा क्वेश्चन है ना, fourth number question. Fourth number question कह रहा है तीन बटे पाँच की जगह कितना कर दिया, पाँच बटे तीन कर दिया। बस इसमें ले लीजिए आप एलसीएम, तो तीन और पाँच का एलसीएम कितना आ जाएगा हमारा, एलसीएम कितना आ जाएगा, ये एलसीएम हमारा आ जाएगा कितना, पाँच तीन पंद्रह, यानी पंद्रह का हमारा एलसीएम आ जाएगा। जब पंद्रह का एलसीएम आएगा तो कितना आ जाएगा इसका आंसर, आंसर क्या मतलब कितना आ जाएगा, तो देखिए काटिए इसको, पाँच तिरी पंद्रह, इससे कट कट गया यानी नौ, और ये कितना आ जाएगा हमारा, ये हमारा आ जाएगा पच्चीस, पाँच तिरी पंद्रह, पंद्रह तिका नौ, उल्टा लिख दिया मैंने, सॉरी, ये हमारा उल्टा हो गया। क्या हो गया, ये उल्टा हो गया। उल्टा क्या हो गया देखिए, ये कह रहा पाँच बटे तीन की जगह तीन बटे पाँच कर लिया, एलसीएम ले लिया पंद्रह आ गया हमारा, यहाँ पे एलसीएम आ गया, तो कितना हो गया हमारा, इससे ये कैंसिल हो गया तो कितना बचा, पाँच तिरी पंद्रह, पंद्रह पाँच तिरी पंद्रह, पाँच इंटू पाँच कितना हो गया, पच्चीस हो गया। वैसे ये इससे कैंसिल हो गया, तीन तिक्का नौ हो गया, कितना आ गया हमारा एरर? सोलह सोलह का एरर आ गया, यानी सोलह पे पच्चीस का एरर। भाई देखा जाए तो कॉस्ट प्राइस में मैंने क्या बताया था, ऊपर वाली संख्या बताई थी तो ऊपर वाली संख्या हो गई, इंटू हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देंगे। अब इससे काट दीजिए, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, चार आ जाएगा, ये गुणा कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, चौबीस, चार और दे दो छः, चौंसठ परसेंट इसका क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। काट के आप देख लीजिए, वही आंसर आना, यानी कि चौंसठ परसेंट का इन दोनों के बीच में एरर आ जाएगा। अब आता है next five number question. Five number question क्या कहता है, सेम वैसे ही क्वेश्चन है, कोई भी अलग नहीं क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है ये। कह रहा है एक विद्यार्थी ने किसी संख्या में पाँच बटे छः की जगह, पाँच बटे छः की जगह गुणा करने के स्थान पर छः बटे पाँच का गुणा कर दिया, तो कितना परसेंट की स्कूटी आ जाएगी, यानी कि एरर आ जाएगा। सेम वही पाँच छंग तीस। अब आप सोच रहे होंगे छः और पाँच का एलसीएम ले लीजिए आप, तो कितना आ जाएगा, पाँच छंग तीस आएगा। एलसीएम में हम आपको पढ़ाएंगे कि एलसीएम कैसे लिया जाता है, बस आप बेसिक है कि आपको मालूम होना चाहिए ये चीज़। इससे ये कैंसिल हो गया, तो पाँच छंग तीस यानी पच्चीस और पाँच छंग तीस पच्चीस और ये छः छंग छत्तीस, इसमें ये घट जाएगा तो कितना आ जाएगा हमारी ग्यारह आ जाएगा। तो ग्यारह पे पच्चीस गुणे हंड्रेड, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, चार आ जाएगा, यानी कि चौवालीस परसेंट का एरर इसमें आ जाएगा। पाँचों में कितना का एरर आ जाएगा, चौवालीस परसेंट का एरर आ जाएगा। सेम टू सेम वही क्वेश्चन है, इसमें से लेस हो गया ग्यारह आ गया, ग्यारह बटे पच्चीस कर दिया और इसको क्या हमने प्रतिशत में निकाल दिया। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट थोड़ा सा टाइप चेंज हो जाएगा, देखते हैं। अब नेक्स्ट टाइप क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक विद्यार्थी के पास होने के लिए चालीस अंकों के चालीस परसेंट अंकों की आवश्यकता है और एक विद्यार्थी 175 अंक लाता है और वह 25 परसेंट अंक से फेल हो जाता है, परीक्षार्थी का पूर्णांक ज्ञात कीजिए। अब ये क्या कह रहा है कि मान लो कोई परीक्षा मतलब विद्यार्थी था, कोई विद्यार्थी था, उसको 40 परसेंट अंक लाने थे, ठीक है। वो क्या कह रहा है कि 125 175 नंबर ले आया और 25 नंबर से फेल हो गया। तो आप एक बात ये सोचिए, यदि वो 25 अंक और ले आया होता, 175 में 25 और ले आया होता, तो क्या होता, वो पास हो जाता। और पास होने के लिए उसको कितना परसेंट की चाहिए थी, 40 परसेंट। तो सेम वैसे क्वेश्चन है, देखिए छठवां नंबर टाइप थोड़ा सा चेंज है। यदि वो, फिर मैं बता रहा हूँ, यदि वो 25 परसेंट अंक और ले आया होता तो पास क्या हो जाता, वो हो जाता। और पास होने के लिए क्या आवश्यकता थी उसको, 40 परसेंट की आवश्यकता थी, यानी कि 175 नंबर तो उसके आ ही रहे थे, उसमें 25 नंबर और ले आता तो वो पास हो जाता। कितने परसेंट उसको चाहिए था, 40 परसेंट चाहिए था, ये तो चाहिए था, यानी 200 बराबर चालीस परसेंट। जीरो से जीरो कैंसिल, इससे ये कैंसिल, पाँच चौक बीस यानी पाँच, पाँच बराबर वन परसेंट, यानी हंड्रेड परसेंट पेपर होता है कितना हो जाएगा पाँच सौ का, यानी कि 500 नंबर का उसका पूर्णांक यानी कि पेपर हुआ होगा। आप एक बार फिर समझिए कि 175 नंबर वो ले आया और 25 नंबर से फेल होता, यदि वो 25 नंबर और ले आता तो क्या होता, पास हो गया होता, सिंपल सी चीज़ पास हो गया होता। बट उसको लाना कितना था, 40 परसेंट नंबर, तो सेम आ गया हमारा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट सातवां क्वेश्चन देखिए। सातवां क्वेश्चन भी सेम ऐसा है कि एक विद्यार्थी के पास होने के लिए कितना चाहिए, पैंतीस परसेंट नंबर आवश्यक है। वह विद्यार्थी 40 अंक लाता है और 30 अंकों से फेल हो जाता है। यदि वह तीस नंबर और ले आता तो पास हो गया होता। तो सेम वैसे क्वेश्चन पूर्णांक इसमें भी पूछ रहा है, यदि वह 40 नंबर तो ले ही आ रहा है वो, बट 30 नंबर और ले आया होता तो पास हो जाता। और टोटल कितने की ज़रूरत है उसको, पैंतीस परसेंट की ज़रूरत है। तो चार तीन सात सत्तर बराबर पैंतीस परसेंट, यानी कि इससे कैंसिल, यानी दो बराबर क्या है एक परसेंट, यानी कि हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा हमारा दो सौ, और ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर आ जाएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, आठवां क्वेश्चन। बहुत अच्छा है, कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में, सिंपल सी चीज़ ये है कि जितना नंबर ला रहा है वो कितने अंक से और फेल हो रहा है, थोड़े ही अंक से फेल हो रहा है ना, तो यदि वो ले आया तो, तो पूर्णांक बन जाता उसका पूरा, और वही बन गया। अब आता है आठवां नंबर क्वेश्चन। आठवां नंबर क्या कह रहा है कि एक उम्मीदवार जिसमें तीस अंक प्राप्त करता है और पाँच अंकों से फेल हो जाता है, सेम वैसा क्वेश्चन, पाँच अंकों से क्या हो रहा है, फेल हो रहा है, जबकि एक अन्य उम्मीदवार जिसमें चालीस परसेंट अंक प्राप्त किए और पास होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंकों से दस परसेंट अंक ज़्यादा ले आता है, तो पास होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक क्या होगा। तो आठवां नंबर सेम ऐसे क्वेश्चन है। आठवां क्या कह रहा है वो, आठवां कह रहा है कि तीस परसेंट उसको प्राप्त होते हैं, यानी कि तीस उसको क्या परसेंटेज प्राप्त होते हैं, और वह क्या होता है पाँच अंकों से फेल हो जाता है। यदि वह पाँच अंक ले आता, यदि वह पाँच अंक ले आता तो पास वो हो जाता। बट क्या कह रहा है कि वह जिसमें वह चालीस अंक प्राप्त होता है, दूसरा उम्मीदवार है वो चालीस अंक प्राप्त होता है और उसको पार प्राप्त होने के लिए दस अंक ज़्यादा लाता है, यानी चालीस परसेंट वह अंक ले आता है। तो जब चालीस परसेंट ले आया तो दस अंक ज़्यादा लाया तो उसको चाहिए ही नहीं, तो वो क्या करता है घट जाता है। बस निकाल दीजिए। तो क्या करेंगे, ये इधर ले आएंगे, ये इधर चला जाएगा, तो पाँच प्लस दस बराबर चालीस परसेंट माइनस थर्टीन परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, टेन परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा। बस आप कैंसिल कर दीजिए इसको, कितना आ जाएगा हमारा? हंड्रेड परसेंट बराबर कितना आ जाएगा? डेढ़ सौ नंबर, यानी कि डेढ़ सौ नंबर का पेपर वो होगा। कितने का होगा? न्यूनतम डेढ़ सौ अंक उसको लाने होंगे। अब आता है next question, same to same कुछ भी क्वेश्चन में नहीं था। पहला उम्मीदवार या दूसरा उम्मीदवार, पहले उम्मीदवार को यदि वह पाँच परसेंट और ले आता तो वो पास हो गया होता, बट ये क्या है कि दस नंबर कम ज़्यादा ला रहे तो ये इसको हटा दिया गया, उसमें जोड़ दिया गया, बस। अब आता है next question, nine number question. Ninth question भी सेम ऐसा ही है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि एक विद्यार्थी जो 25 अंक प्राप्त करता है, 25 परसेंट अंक प्राप्त करता है, कितना करता है? 25 परसेंट अंक, 25 परसेंट अंक प्राप्त करता है और 30 अंकों से फेल हो जाता है। कितना होता है? 30 अंकों से फेल हो जाता है। जबकि दूसरा उम्मीदवार, जो दूसरा उम्मीदवार है, प्राप्त अंकों प्रा, क्या कह रहा है वो, जबकि दूसरा उम्मीदवार जो है वो 50 परसेंट अंक लाता है। कितना लाता है? 50 परसेंट। और क्या कह रहा है, पचास परसेंट अंक लाता है और पास होने के लिए आवश्यक कितना होता है उसको? बीस अंक अधिक मिलते हैं। कितना मिलता है? बीस अंक उसको अधिक मिलते हैं। तो भाई इस, तो भाई क्या कह रहा है, कह रहा है कि मतलब यदि पच्चीस परसेंट उसका आ गया है तो बेचारा वो तीस नंबर और आता तो पास ही तो हो जाता, हो जाता तो ये पास कर दिया गया इधर, और ये ज़्यादा है तो इसको हटा दिया गया। क्यों? क्योंकि उसको जरूरत ही नहीं है। बस सिंपल सी चीज़, इसको इधर कर दीजिए, इसको इधर कर दीजिए। तो पचास परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, ये इधर आ गया, ये उधर चला गया, तीस और प्लस बीस, तो सिंपल सी चीज़ पच्चीस परसेंट बराबर कितना हो जाएगा हमारा पचास परसेंट, पचास नंबर, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो वन परसेंट बराबर क्या हो जाएगा टू, तो हंड्रेड परसेंट बराबर क्या हो जाएगा हमारा दो सौ, और ये क्या हो जाएगा इसका आंसर आ जाएगा। तो सिंपल सी चीज़, इसमें कुछ भी नहीं था, इसमें बस ये था आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि यदि वो फेल ना होता तब क्या होता, और फेल हो गया तब क्या हो गया। इसके टाइप के इतने क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा और एक टाइप बचता है इसमें का, वो हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। और उसके बाद उम्मीदवार की मतलब चुनाव लड़ने वाले और एक आता है जनसंख्या वाला, बस तीन टाइप के क्वेश्चन और बचे हैं इसमें, और ये चैप्टर पूरा समाप्त हो जाएगा। तो जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम ये चैप्टर समाप्त कर देंगे। तो आपको ये सेशन कैसा लगा, यदि आपको अच्छा लगा, सवाल आपको समझ आ रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों इसको लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए और सब्सक्राइब ज़रूर करिए, और अपने दोस्तों को भी बताइए कि हमारे क्लासेस बहुत अच्छी चल रही है और हम यहाँ पढ़ते हैं, और आप भी आइए और पढ़ के देखिए और आपको क्लासेस बहुत अच्छी लगेगी। हम बहुत स्लो चल रहे हैं, इसलिए चल रहे हैं कि आपको केवल समझ आ जाए, क्योंकि एक बार आपको समझ आ गया तो आप पेपर में कर लोगे, क्योंकि स्पीड तो हम बढ़ा देंगे। कैसे बढ़ा देंगे, अभी हमारे ये सेशन चल रहा है, उसके बाद हम मैराथन क्लास लेंगे, उसमें केवल रिवीजन हमारे क्लासेस चलती रहेंगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही सेशन रोकते हैं। तो दोस्तों आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। तो आज के लिए क्लास इतना ही, थैंक यू.